दो हज़ार तेरह चौदह में कितना था एलोकेशन मैडम? इक्कीस हजार नौ सौ चौंतीस। इक्कीस हजार, चलिए बाईस हजार मांग लेते हैं, बाईस हजार करोड़ इन्होंने खेती के लिए आवंटन किया था। और इस बार कितना किया है? डेढ़ लाख करोड़ से ज्यादा, पांच गुना। कितना सुनाई दिया भैया? कितना? कितना भैया Jairam Ramesh जी, कितना? पांच गुना। हाँ, और वो लोग किसानी पे बात कर रहे हैं जिनको तोरा और तोरी में फर्क नहीं पता चलता है।
Shri Kunwar Ratanjeet Pratap Narayan Singh.
आज आपने एक पूर्वांचल के व्यक्ति को एग्रीकल्चर पे बोलने का मौका दिया, इसके लिए मैं आपके लिए आपको हृदय से धन्यवाद देना चाहता हूं। मैं समझना चाहता हूं और आपको बताना चाहता हूं कि तीसरे बार हारने के बाद अब हम तीन चार चीजों की ही बात विपक्ष से सुनते हैं, और जैसे तीसरे बार नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनी है तो अब इनको अन्नदाता भी याद आता है, क्योंकि अन्नदाताओं ने ही इनको तीन बार विपक्ष में रखा है। आज पिछड़ों की बात इनको याद आती है, इनको याद आती है एम एस पी की बात याद आती है। पंद्रह तीसरे बार हारने के बाद आज अन्नदाता हो, पिछड़ा वर्ग हो, एम एस पी हो, ये सब बातें इनको याद आज ही आ रही हैं, क्योंकि इन्हीं लोगों ने, अन्नदाताओं ने, पिछड़ों ने, दलितों ने, ट्राइबल्स ने इनको तीसरे बार विपक्ष में बैठाया है। परंतु सिर्फ एक आंकड़ा देना चाहता हूं, बड़े बड़े फिगर्स विपक्ष ने बताया कि हमने ये इतना कम हो गया, उतना ज्यादा बढ़ गया, ये हो गया। दो हज़ार तेरह और चौदह में दो हज़ार तेरह और चौदह में बजट एलोकेशन खेती के लिए कितना था, इस पे कोई चर्चा नहीं था। हाँ, इसीलिए तो मैं यहां हूं, इसीलिए मैं यहां हूं। खेती और ओ बी सी और बाकी लोग के जो आप लोग की कार्रवाई है, इसके लिए वजह से मैं यहाँ इधर उपस्थित हूं, समझे? और सुनिए, सुनते जाइए, सुनते जाइए। दो हज़ार तेरह चौदह में कितना था एलोकेशन मैडम? इक्कीस हजार नौ सौ चौंतीस। इक्कीस हजार, चलिए बाईस हजार मांग लेते हैं, बाईस हजार करोड़ इन्होंने खेती के लिए आवंटन किया था। और इस बार कितना किया है?
डेढ़ लाख करोड़ से ज्यादा, पांच गुना। कितना सुनाई दिया भैया? कितना? कितना भैया Jairam Ramesh जी, कितना? पांच गुना। हाँ, और वो लोग किसानी पे बात कर रहे हैं जिनको तोरा और तोरी में फर्क नहीं पता चलता है। किसानी पे वो बात कर रहे हैं कि तोरा और तोरी का रंग क्या होता है, वो बातचीत नहीं कर पाएंगे। और मैं एक हरियाणा के नेता कह रहे थे कि भाई एम एस पी का क्या हुआ, हमारे सरकार ने सिर्फ तेईस परसेंट गेहूं खरीदा। अरे भैया, इनको अगर या गेहूं की खेती करते तो जो सबसे गरीब किसान भी होता है गेहूं बोता है तो साल भर के लिए साल भर के लिए अपना गेहूं पूरे साल के लिए रख लेता है घेली में। अब इनको गेहूं कभी बोए हो तब तो जाने, तो सारा एम एस पी कैसे दे देंगे? अरे ये छोटा किसान हो, बड़ा किसान हो, अरे भाई जो किसान है चौधरी साहब खेती करते हैं तो कुछ घरवा पे रखल जाला ना गेहूं धनवा, या सारा एम एस पी में बटा जाला। कमाल बाकी कैसे एम एस पी में तेईस परसेंट उठाया, उतना नहीं उठाया। मैं तो पूर्वांचल से आता हूं, गन्ना किसान खुद, मैं गन्ना किसान खुद गन्ना किसान खुद हूं।
Please,
आज जब से केंद्र और प्रदेश में, हाँ भाई मेरे बाप मेरे पिताजी थे राजा, आप कोई राजा नहीं है, आप अपने को राजा बनाते रहो।
please, please, please. Honorable members,
नहीं नहीं मत बोलो। और सर मैं मैं आपको साफ तौर से बताना चाहता हूं, ये भ्रम की राजनीति करना चाहते हैं। अरे इनको भारतीय जनता पार्टी से नफरत हो सकती है, हो बहुत अच्छी चीज है, इनको नफरत है। अब तो ये कमल को भी गाली देने लग गए हैं और इसलिए इनको मालूम नहीं है कमल किसका सिंहासन है। उपसभापति महोदय, मां सरस्वती का है, और मां सरस्वती क्या देती है? सद्बुद्धि और ज्ञान। उसकी कमी रहेगी और इसके कमी के वजह से आज ये बात नहीं कर पाते हैं कि सद्बुद्धि वाली बात नहीं करेंगे, भ्रम के कारण। और अन्नदाताओं को और किसानों को, आज गन्ना किसान अगर कुशीनगर में अगर वक्त पे गन्ना गिराता है, सही मूल्य मिलता है और पंद्रह दिन के अंदर पेमेंट किसान को, गन्ना किसान को मिलता है, उसके बारे में नहीं चर्चा करेंगे। फसल बीमा योजना की बात हुई, उस पर चर्चा नहीं करी, कमियां हैं। अरे भाई तुम्ही ने फसल बीमा योजना कर दी होती फसल बीमा योजना क्यों नहीं की? आपने किसान क्रेडिट कार्ड में कितने पैसे दिए? आपने सॉइल हेल्थ कार्ड कितने दिए? आपके टाइम में अच्छा सॉइल हेल्थ कार्ड तो होता ही नहीं था आपके टाइम में, क्योंकि खेती से क्या मतलब है, भाषण भाषण देने रहता है। आज तीस लाख से ज्यादा लोगों के पास सॉइल हेल्थ कार्ड है। और किसान किसान सम, सम्मान निधि के बारे में तो इन्होंने चर्चा ही नहीं की। ये अच्छा कार्यक्रम है, खराब कार्यक्रम है, विपक्ष ने इस पे कोई चर्चा नहीं की। ग्यारह करोड़ किसानों को आज तीन लाख तीन लाख बीस तीन दशमलव बीस लाख से ज्यादा किसानों को पैसे मिल रहे हैं। उसके बारे में क्या अच्छा कार्यक्रम है, खराब, ये कौन सी कार्यक्रम है, इस पे कोई चर्चा नहीं है, क्योंकि इनको किसानों से मतलब नहीं। अंत में यही कहना चाहता हूं कि मैं माननीय कृषि मंत्री से कहना चाहूंगा, और हमें पूरा भरोसा है, जिस तरह आपने मध्य प्रदेश की खेती को बदल के पंजाब से आगे ले गए थे, इसी आने वाले समय में जिस तरह नरेंद्र मोदी जी के दस सालों में उनके नेतृत्व में पूरे देश की खेती को आप आगे ले जाने का काम करेंगे, मुझे पूर्ण विश्वास है माननीय मंत्री।
धन्यवाद सम्मान्य सदस्य, बहुत बहुत धन्यवाद।
एक मान एक मान मैं करना चाहता हूं, पूर्वांचल से आता हूं। एक जमाने में चीनी की कटोरी हमें कहा जाता था कि सारा गन्ना की फैक्ट्रियां और गन्ना हमारे यहाँ होता था। प्राविधान अगर आ, इस बजट में या आगे चल के बजट में किसी कोई स्कीम लानी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा अगर फैक्ट्रियां, गन्ने की फैक्ट्रियां वो पडरौना में लगे, कुशीनगर में लगे, महाराजगंज में लगे, देवरिया में लगे, Gorakhpur में लगे, इस इलाकों में फैक्ट्री और लगेगी तो गन्ना किसान और खुशहाल होगा।
Thank you very much, honourable member, your time is up.
आपने मुझे मौका दिया, इसके हृदय हृदय से धन्यवाद।